नवश्कार दोस्तों, मैं हूँ सर्फवंति सिंग और आप देख रहे हैं Let's Nurser Armands, अगर हम किसी से भी पूछें, क्या हूँ हमेशा जवान रहना चाहते हैं, तो सब का जवाब होगा कि हाँ, हम जवान रहना चाहते हैं, जवान कैसे रहना चाहते हैं, बाइलोजिकल ऐसके मै बात नहीं करें हूं वो तो बढ़ेगी, कलेंडर के पेज तो बलट्टे जाएएगे, बलट्टे जाएगे, लेकिन मैं बात करें हूं उस एज की, जिसमें आप हमेशा active रहें, जिसमें आपकी power कम नहीं हो, जिसमें आपका stamina कम नहीं हो, क्या आप ऐसे रहना चाहते हैं, ज कि आखर Martinez कर दे तो वी बूड़े नहीं हो तितक है तो ons घृपर के नहीं हो जाता है था है म्यर्टी इस चीजों से और वह भी जेवा झते हैं हम अगर इनसे बचे रहेगे यानि के लिए बोन्स भी तरीके से करते रहें कि तो सबस्क्राइब करने वाली हुं теперь जिन फूर्स के बात करने वाले हूं, उनको आप सुपर फूर्ड कह सकते हैं, अगर हम उनको रेगुलरली अपनी डाइट में शामिल कर लेते हैं, क्योंकि फूर्ड आइटम से रेगुलरली करे जा सकते हैं, कोई ऐसी मुश्किल चीज नहीं जो नहीं करी जाए, तो हम अपन जो हमारे मसल्स को चाहिए, ये फूर्ड आपकी एज, एजिंग का जो प्रोसेस है, उसको स्लो डाउन कर देंगे, अईरवेट के खास बात यही है, कि इसने हमें सिखाया, कि हमें कब क्या और कैसे खाना चाहिए, कब क्या और कैसे काम करना चाहिए, क्या हमारा रूटीन हो ज़्श में चाहिए, क्या दिन चरिया होना चाहिए, वो सब चीजे अगर हम अपनाते हैं, तो हम खुद को जमान रख सकते हैं, तो चलिए बात करते हैं, कौन खौन से वो पांच सूपरफूर नमबर वन पर आता है किश्मिष, किश्मिष चोटी चोटी होती है, आपने में बहुत मदद कर यह बहुत जबरदस्त एंटी अक्सिदेंट होती हैं यह बड़ा पावर फुल एंटी अक्सिदेंट है तो आपकी बाड़ी ़िए इसमें विटामिन्द ए काफी मात्रा में होता है तो यह आपके बताने वाले हूं उस तरीके से आप इसे खाते हैं तो आपको कभी भी constipation नहीं होगा और आप जानते हैं कि constipation होना बहुत सारी बिमारियों का कारण बनता है क्योंकि अगर आपकी gut health सही नहीं है आपका digestion सही नहीं है आपका जो आप खा रहे हैं उसके nutrition absorption सही नहीं है तो आपकी health अपने आप ही खराब होना शुरू हो जाएगी degeneration शुरू हो जाएगा और बढ़ापा जल्दी से आएगा तो इसे खाना कैसे है आपने रात को 10 से 15 किश्मिष पानी में भी बोके रख दें वह उन किश्मिष को आप खाली पेट चबा चबा के खा लें किश्मिष खाने के बाद वह पानी भी पी लें बस हो गया आपका काम जिसको chronic कॉस्टिपेशन का प्रॉब्रम है वो इसमें अगर एक अंजीर साथ में मिला ले तो उनको और भी ज्यादा फायदा होगा तो नंबर बन पर आया किश्मिष नंबर टू पर है फ्लैक सीड्स फ्लैक सीड्स यह एंशन टाइम से चले आ रहे हैं लेकिन इनके बारे में प्रॉटीन काफी मात्रा में होता है तो आपके बाडी में प्रॉटीन की कमी नहीं होगी और प्रॉटीन अगर आप सही मात्रा में खाते हैं तो हम अपने आप ताकतवर रहते हैं इसमें फाइबर काफी मात्रा में तो यह आपको फुल काफी लंबे समय तक रखेगा इसमे वो weight loss की बात करें, हर चीज में flaxseed आपको बहुत मदद करने वाले हैं, और flaxseed को खाना कैसे है, flaxseed का जो outer shell है वो थोड़ा सा hard होता है digestion में, अगर उसको as it is खाया तो digestion का problems हो सकता है, तो इसके लिए आपने करना यह है कि सबसे ज़रूरी है उसको roast करना, हलका सा roast करना है आपने, रोस करने के बाद आप उनको as it is रात को पानी में भीगो के रख दें और सुबह चबा चबा के खा ले या उसका powder बनाके उसको पानी में भीगो दें और सुबह उस पानी को भी पीलें तो यह आपको बहुत फायदा करेगा, हम सबकी body के अंदर cancer cells आजकल सबके अं हम कब बिमार होते हैं, जब वो cells activate हो जाए और flax seeds की property ऐसी होती है कि वो cancer cells को activate नहीं होने देते हैं, यानि कि आपको cancer से भी बचा सकते हैं, flax seeds की properties हलकी सी गरम होती है, तो जिनकी pit प्रवर्ती है, वो ज्यादा flax seeds ना खाएं, क्योंकि उससे गर्मी बढ़ेगी, heat बढ़े में आपने सुना होगा, कहते हैं ना कि बच्चों को घिस घिस के बदाम चटाओ, तो उनका दिमार बहुत तेज हो जाता है, वाक्य में, बदाम की बहुत अच्छी properties होती है, इसमें vitamins, minerals, good fat, बर-बर के है, काफी मातरा में होता है, वो आपके लिए अच्छा भी होता है, अ अगर आप किशमेश और बादाम का combination करके खाएं, तो फिर तो इन दोनों का combination आपके लिए बहुत जाला फाइदे मन होगा, बादाम में इतने सारे vitamins, minerals और protein होता है, कि आपकी AD से लेकर चोटी तक, यानि कि from your toe to head, ये आपके हर चीज के लिए बहुत फाइदे मन है, फोर प nutrition का problem में उनके लिए poppy seed बहुत अच्छे होते है, poppy seed आपके weight को control करने के लिए बहुत अच्छे होते है, जिन लोगों का digestion poor है, मतलब खाते हैं, हजम नहीं होता है, खाते हैं, कटे डगारे आती हैं, जलन होता है, उनके लिए तो poppy seed बहुत ही ज़्यादा फाइदे मन होते हैं, उसको improve करते हैं, जिसकी जितनी अच्छी जटरागनी होगी, जितनी अच्छी digestive fire होगी, उसका digestion उत्रा ही अच्छा होगा, और poppy seed उसमें बहुत मदद करते हैं, बेसिकली तो जो चीज़ आपकी digestion के लिए अच्छे हैं, वो आपकी पूरी body के लिए अच्छे हैं, skin हो, बाल हो, आखो, हाथ हो, नाखो, कुछ भी है, उसके लिए बहुत अच्छी होते हैं, इन चीजों में, इन सभी चीजों के जिनके मैं नाम बता रही हूँ, इसमें आपको जो जो चाहिए, आपकी body को fit रहने के लिए जो जो चाहिए, वो सारी चीज़े इन में हैं, इन में वो properties हैं, जो आपको relax रखेंगी, जो आपके muscles को tense नहीं होने देंगी, जो आपके anxiety को कम करेंगी, पॉपी सेड्स की cooling property होते हैं, तो ये समर्स में तो बहुत ही अच्छे रहते हैं, खस-खस बोलते हैं, खस-खस का शर्बत, तो इसी लिए पिया जाता है वो खस-का शर्बत के वो उसकी cooling property होते हैं, गर्मी से होने वादे नुकसान से भी हमें बचाते हैं, ये भी आपने एक से दो टेबल स्पून ही लेना है, और रात को इसको पानी में बिगो के रखना है, सुपह इसको grinder में ब्लेंडर में डालके घुमा दें, और वो पानी आपके लिए तो बहुत फायदे हैं, मैं हर बार बालों की बात करूं तो स्केन की बात करूं तो हर्चीज में मेथी दाना बहुत फायदे मंद है, किसी को अगर urinary tract infection है, उनके लिए भी मेथी दानी का पानी बहुत ही ज़्यादा फायदे मंद है, इसको भी आपने ऐसे ही करना है कि एक टी स की process को slow कर देंगे, आपके stamina को बना के रखेंगे, बलके बढ़ा के रखेंगे, तो आप इनको अपन डायट में शामिल कर सकते हैं, अब बात आती है कि इन सब चीजों को सोग करके क्यों खाना है, क्या हम ऐसे ही नहीं खा सकते हैं, इस सवाल पूछेंगे, सब लोग पूछ जाता है, उस बीज के अंदर प्रान उर्जा बनती है, और वो प्रान उर्जा जब आपके अंदर जाएगी, तो आपकी उर्जा को और बढ़ाएगी, आपके अनरजी को और जादा बढ़ाएगी, इसलिए सोग करना जरूरी है, नमर टू, सोग करने से जो इसके अंदर phytic acid है, जो उसका प्रभाव है, वो काम हो जाता है, और वो आपको नुकसान नहीं करती है, तो ये दो रीजन है, जिससे आपको जरूरी है कि इन चीजों को सोग करके खाएगी, ये तो आप कह सकते हैं, जवान रहने का, लेकिन क्या ये इतना काफी है? नहीं, ये आपको अंद स्टिफ नहीं हो, आपको एक्साइज करना बहुत जरूरी है, जो जितना कर सकता है, एक्साइज कितनी करनी चाहिए आपको, कि आप हलका सा माथे पर पसीना महसूस करें, जब आप एक्साइज करें, या आपकी स्पाइन के उपर आप पसीना महसूस करें, इतनी कासी भी यह ले कि मेरे अंदर एनर्जी बहुत आपी चैनल को सब्सक्राइब की जी थैंक यू